Welcome back my dear student, स्वागत है आप सभी का फिर से हमारे इस YouTube channel study with ravi पर। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे paramedical एंट्रेंस एग्जाम 2023 के लिए टॉप 20 क्वेश्चन सीरीज। आज का ये पांचवा सीरीज टॉप 100 क्वेश्चन की हम लोग बात कर रहे थे, जिसमें आज पांचवा सीरीज है। साथियों, आज इस सीरीज का समापन हो जाएगा। जीके के पांचवा लेक्चर है ये साथियों, और इक्यासी नंबर अस्सी नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन तक हमने कर लिया था और इक्यासी नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने है साथियों। ये अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, साथ ही साथ अपने दोस्तों को पास शेयर कर दें ताकि कोई भी वीडियो तुरंत आप तक तुरंत तुरंत पहुंचे। चलिए साथियों, समय को बिना गंवाए आज का क्लास स्टार्ट करते हैं। भारत के फर्स्ट क्वेश्चन है, भारत के स्वतंत्रता के समय गवर्नर जनरल कौन था? भारत के स्वतंत्रता के समय गवर्नर जनरल कौन था? इक्यासी नंबर क्वेश्चन का जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे। भारत के स्वतंत्रता के समय गवर्नर जनरल कौन था? Option A Lord Dalhousie, option B Lord Cripps, option C बोला है लॉर्ड कार्जन और ऑप्शन डी लॉर्ड माउंटबेटन। भारत के स्वतंत्रता के समय गवर्नर जनरल कौन था? सभी का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देते जाना है। साथ ही अगर क्लास अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ शेयर कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को प्रेस कर दे। साथ ही साथ एक थंब का इम्प्रेशन आप अपने लाइक के द्वारा हमें दे। साथियों, इसका आंसर बताना है, भारत के स्वतंत्रता के समय गवर्नर जनरल कौन था? तो इसका आंसर है Lord Mountbatten. Lord, Lord Mountbatten Bharat के स्वतंत्रता के समय गवर्नर जनरल था। बिरासी नंबर क्वेश्चन साथियों आपके स्क्रीन के सामने ये रहा, शरीर के सबसे मजबूत मांसपेशी उसके वजन के आधार पर चर्णिका पेशी मासे, मासेटर मांसपेशी कहाँ स्थित होता है? इसका आंसर साथियों बताता है, बताना है आपको कमेंट बॉक्स में। बिरासी नंबर क्वेश्चन कह रहा है, शरीर के सबसे मजबूत मांसपेशी कहाँ पर होता है? क्या वह जबड़ा जांघ में होता है? दूसरा सी बोल रहा है हाथ में और डी बोल रहा है छाती में। साथियों इसको बता दें जबड़ा में, जबड़ा में शरीर का सबसे मजबूत मांसपेशी पाया जाता है। तिरासी नंबर क्वेश्चन साथियों आपके स्क्रीन के सामने ये है, very very important question, bihar paramedical में बार बार पूछा गया क्वेश्चन है कि भारत के वन मिनट, भारत के राष्ट्रीय पुष्प कह रहा है, भारत का राष्ट्रीय पुष्प इनमें से कौन सा है? यहाँ भारत का राष्ट्रीय पुष्प इनमें से कौन सा है? Very very important question, Bihar board में बिहार बीसीईसी द्वारा बार बार पूछा गया क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय पुष्प इनमें से कौन है? क्या वह कमल है, क्या वह गुलाब है, क्या चमेली है या गेंदा है? जी हाँ साथियों, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है, भारत का राष्ट्रीय पुष्प इनमें से कौन सा है?
साथियों, इसका आंसर बताया हम, भारत का राष्ट्रीय पुष्प कौन है? कमल। कमल है भारत का राष्ट्रीय पुष्प, ये 2023 में पूछा ही जाएगा। साथियों, चौरासी नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने ये है, भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, भा, भांगड़ा, भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर है? भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर है? ऑप्शन ए बोल रहा है सतलज नदी के पास, ऑप्शन बी बोल रहा है रावी नदी, ऑप्शन सी झेलम और ऑप्शन डी गंगा। भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर है? सभी का जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। आज जीके का लास्ट क्लास है, फिर लेकर आएंगे केमिस्ट्री के महामैराथन जिसमें 100 क्वेश्चन उसमें भी कवर किया जाएगा। साथियों, इसका अगर पूरा वीडियो देखना है तो 5 वीडियो आपके play list में डाल दिया गया है, जाके आप चैनल पर play list में देख सकते हैं। भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर है? चौरासी नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है और इसका आंसर ए हो जाएगा सतलज नदी। भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर है? सतलज नदी पर है। चलिए पचासी नंबर क्वेश्चन साथियों आपके स्क्रीन के सामने ये रहा। सभी का जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देते जाना है। मंदिरों की पुण्य भूमि क्या कह रहा है? मंदिरों के पुण्य भूमि भारत के किस राज्य को कहा जाता है? कह रहा है कि मंदिरों की जो पुण्य भूमि है, पुण्य भूमि है वो भारत के किस राज्य को कहा जाता है? क्या वह तमिलनाडु को कहा जाता है? बी ऑप्शन बोल रहा है आंध्र प्रदेश, सी बोल रहा है राजस्थान और डी उत्तर प्रदेश। मंदिरों की पुण्य भूमि भारत के किस राज्य को कहा जाता है? साथियों, इसका जवाब आप लोगों को देना है कि मंदिरों की जो पुण्य भूमि है भारत के किस राज्य को कहा जाता है? क्या हो जाएगा इसका आंसर? तमिलनाडु। क्या तमिलनाडु को, तमिलनाडु को मंदिरों के पुण्य भूमि भारत के राज्य के रूप में जाना जाता है। चलिए आज का छठा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने ये रहा। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान का मुख्यालय किस जगह पर है? भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान का मुख्यालय किस जगह पर है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन साथियों, bihar paramedical एंट्रेंस एग्जाम 2023 में आने लायक क्वेश्चन है कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान का मुख्यालय किस जगह पर है? ऑप्शन ए तिरुवनंतपुरम में, option B Bangalore, option C Hyderabad, option D Ahmedabad. साथियों छियासी number questions, very very important questions, Bharat अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान का मुख्यालय किस जगह पर है? तो इसका आंसर हम बताएं बेंगलोर में। कहाँ? बेंगलोर में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान का मुख्यालय बेंगलोर में पड़ता है। चलिए आज का सातवां क्वेश्चन यानी सतासी नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने, भारत के किस राज्य में विश्व का सबसे बड़ा थोरियम भंडार थोरियम भंडार मौजूद है? भारत के किस राज्य में विश्व का सबसे बड़ा थोरियम भंडार मौजूद है? साथियों, सभी very very important questions paramedical entrance exam 2023 के लिए बोला है कि भारत के किस राज्य में विश्व का सबसे बड़ा थोरियम भंडार उपस्थित है। थोरियम भंडार की बात की है, थोरियम भंडार भारत के किस राज्य में स्थित है? क्या वो केरल में है, क्या वो आंध्र प्रदेश में है, क्या वो कर्नाटक कर्नाटक में है या असम में है? सभी लोग इसका आंसर बताएंगे। भारत के किस राज्य में विश्व का सबसे बड़ा थोरियम भंडार उपस्थित है? इसका आंसर हो जाएगा आंध्र प्रदेश। कहाँ? आंध्र प्रदेश। कहाँ? आंध्र प्रदेश में विश्व का सबसे बड़ा थोरियम भंडार भारत में पड़ता है, उपस्थित है। चलिए साथियों चलते हैं, सॉरी एक मिनट, सॉरी साथियों इसका केरल हो जाएगा। क्या केरल आंसर हो जाएगा? सॉरी केरल हो जाएगा। भारत के किस राज्य में विश्व का सबसे बड़ा थोरियम भंडार है? तो केरल में। चलिए आगे चलते हैं। अट्ठासी नंबर क्वेश्चन साथियों आपके स्क्रीन के सामने है कि मानव पाचन तंत्र के निम्नलिखित में से किस भाग में भोजन का पाचन पूरा होता है? कह रहा है मानव पाचन तंत्र के निम्नलिखित में से ऐसा कौन सा भाग है जो भोजन का पूर्ण पाचन वहाँ पर होता है? क्या वो आमाशय है, क्या वो मुंह है, क्या वो छोटी आंत है, क्या वो बड़ी आंत है? आपको बता दें साथियों, मुंह से तो भोजन का पा-, पाचन का प्रारंभ होता है। कहाँ से प्रारंभ होता है? मुंह से। चलिए बताइए, मानव पाचन तंत्र के निम्नलिखित में से किस भाग में भोजन का पाचन होता है? इसका आंसर आपको देना है। तो चलिए इसका आंसर बताते हैं। छोटी आंत। छोटी आंत ऐसा अंग है जो मानव पाचन तंत्र के निम्नलिखित में से किसी, किस भाग में भोजन का पाचन होता है? तो छोटी आंत में। चलिए नवासी नंबर क्वेश्चन साथियों आपके स्क्रीन के सामने ये रहा। सभी का जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देते जाना है। और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का सीरीज चल रहा है आपके study with ravi पर, ज्वाइन करना ना भूलेंगे। प्रत्येक दिन एक एक क्लास आती रहेगी आप लोगों के लिए और पाँच दिन बचा हुआ है आपके paramedical एंट्रेंस एग्जाम के लिए। तो साथियों इसका आंसर आपको बताना है, भारत का राष्ट्रीय नदी इनमें से कौन सी है? ऐसा कौन सा नदी है जो भारत के राष्ट्रीय नदी है? भारत का राष्ट्रीय नदी इनमें से कौन सी है? नवासी नंबर क्वेश्चन का जवाब देना है। भारत का राष्ट्रीय नदी इनमें से कौन सी है? क्या वो कोसी है, क्या यमुना है, क्या वो ब्रह्मपुत्र है, क्या वो गंगा है? तो भारत का राष्ट्रीय नदी इनमें से कौन सी है? साथियों इसका जवाब आपको देना है। तो चलिए इसका आंसर बताते हैं, गंगा। भारत का राष्ट्रीय नदी कौन है? गंगा।
चलिए साथियों चलते हैं आगे। नब्बे नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने यह रहा कि जम्मू किस नदी के किनारे स्थित है। क्या कह रहा है? जम्मू किस नदी के किनारे स्थित है। जी हाँ, इसका आंसर आप लोगों को फटाफट देते जाना है कमेंट बॉक्स में। साथियों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके bihar paramedical एंट्रेंस एग्जाम के लिए है। तो जम्मू किस नदी के किनारे स्थित है? नब्बे नंबर क्वेश्चंस का जवाब फटाफट कमेंट बॉक्स में दो सभी आदमी। जम्मू किस नदी के किनारे स्थित है? Option A Tawi, option B Banas, option C Ravi, option D Yamuna. Jammu किस नदी के किनारे स्थित है? साथियों इसका जवाब हो जाएगा तवी। तवी नदी के किनारे जम्मू स्थित है। चलिए इक्यानवे नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने ये रहा साथियों कि बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है। इसको आप भी वी आई कर लीजिए 2023 के लिए। बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और 2023 में छपने लायक क्वेश्चन है। बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? ऑप्शन ए कोसी को, ऑप्शन बी माही को, option C Ravi, option D Yamuna. तो साथियों आपको बता दें बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? कोसी नदी को। कोसी नदी को बिहार का शोक के रूप में जाना जाता है। कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है। चलिए बिरानवे नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने ये रहा कि भारत, क्या बोला है कि भारत, भारत के किस नदी को वृद्ध गंगा कहा जाता है? भारत के किस नदी को वृद्ध गंगा कहा जाता है? साथियों इसका जवाब आप लोगों को फटाफट कमेंट बॉक्स में देना है कि भारत के किस नदी को वृद्ध गंगा कहा जाता है। ऑप्शन बोल रहा है कृष्णा को, ऑप्शन बी बोल रहा है नर्मदा, ऑप्शन सी है कावेरी और ऑप्शन डी है गोदावरी। चार ऑप्शन आपके स्क्रीन के सामने है। भारत के किस नदी को वृद्ध गंगा कहा जाता है? गोदावरी। क्या हो जाएगा? गोदावरी को वृद्ध गंगा के रूप में जाना जाता है। भारत की किस नदी को वृद्ध गंगा कहते हैं? गोदावरी नदी को वृद्ध गंगा के रूप में यानी वृद्ध गंगा कहा जाता है। तिरानवे नंबर क्वेश्चन साथियों आपके स्क्रीन के सामने है। निम्नलिखित में से कौन सा भारत में, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में जनसंख्या के अनुसार सबसे लोकप्रिय शहर या शहरी समूह है? भारत में कौन सा क्या कह रहा है? निम्नलिखित में से भारत में जनसंख्या के अनुसार सबसे लोकप्रिय शहर समूह कौन सा है? क्या वो नई दिल्ली है? बी बोल रहा है कोलकाता, सी बोल रहा है मुंबई, डी चेन्नई। निम्नलिखित में से कौन सा भारत में जनसंख्या के जनसंख्या के अनुसार सबसे लोकप्रिय शहर इनमें से कौन सी है? इसका जवाब आपको देना है। चलिए बताते हैं। मुंबई। मुंबई भारत में जनसंख्या के दृष्टि से लोकप्रिय शहर के रूप में जाना जाता है। चलिए साथियों, चौरानवे नंबर क्वेश्चन यानी आज का चौदह नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने। निम्नलिखित में से पानी में घुलनशील विटामिन का चयन करें। साथियों, अगर आप इस सौ क्वेश्चंस को पूरा देखना चाहते हैं तो play list में जाए, play list बना दिया गया है, वहाँ आपको सभी वीडियो लेक्चर मिल जाएंगे जिसमें सौ क्वेश्चन पूरा करा दिया गया है। मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है आपके paramedical एंट्रेंस एग्जाम के लिए, तो प्लीज़ जाए और पूरा वीडियो को देखें और एक थंब का इम्प्रेशन दे। तो निम्नलिखित में से पानी में घुलनशील विटामिन का चयन करें। ऐसा कौन सा विटामिन है जो पानी में घुलनशील है? याद रखना है डेका, डी ई के ए, डेका, ये क्या है? वसा में घुलनशील होता है। D E vitamin K, sorry C हो जाएगा यहाँ पे, और ए, ये सब वसा में घुलनशील होता है। तो यहाँ पर देखिए निम्नलिखित में से पानी में घुलनशील विटामिन कौन सा है? विटामिन सी। विटामिन सी पानी में घुलनशील है। यहाँ पर क्या विटामिन सी जो है पानी में घुलनशील है। विटामिन डी बताया, डेका के हिसाब से ये वसा में है, ए आ गया था उसमें विटामिन ए भी, और के, के सॉरी के ही होगा विटामिन के, ये सब वसा में घुलनशील है और विटामिन सी जल में घुलनशील होता है। चलिए पंचानवे नंबर क्वेश्चन साथियों आपके स्क्रीन के सामने है, फटाफट जवाब देना है इसका। बोल रहा है कि भारतीय वन, भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग, क्या बोल रहा है? भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय इनमें से कौन सी जगह पर उपस्थित है? क्या भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय इनमें से कौन सी जगह पर उपस्थित है? ऑप्शन ए बोला है New Delhi, option B Dehradun, option C बोला है भोपाल और ऑप्शन डी नागपुर। भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय, भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय इनमें से कौन सी जगह पर उपस्थित है? साथियों इसका आंसर हो जाएगा देहरादून। देहरादून ऐसा जगह है जहां भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय उपस्थित है। कहाँ? देहरादून में। चलिए आगे चलते हैं। छियानवे नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने ये रहा। छियानवे नंबर क्वेश्चन साथियों बोल रहा है कि किस ज, आ, किस जानवर को, क्या क्या बोल रहा है, किस जानवर को रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है? किस जानवर को रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है? ऑप्शन ए ऊंट को, ऑप्शन बी शेर, ऑप्शन सी बोल रहा है सियार और ऑप्शन डी घोड़ा। किस जानवर को रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है? फटाफट इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में देंगे कि किस जानवर को रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है।
इसका जवाब हो जाएगा ऊँट। आपको पता होगा शायद ऊँट को रेगिस्तान का जहाज़ के रूप में जाना जाता है। चलिए संतानवे नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने ये रहा कि किस भारतीय राज्य में, क्या बोल रहा है, किस भारतीय राज्य में विशाखापट्टनम बंदरगाह स्थित है? ऐसा भारत का ऐसा कौन सा राज्य है जिसमें विशाखापट्टनम बंदरगाह स्थित है? संतानवे नंबर क्वेश्चन का जवाब आप लोग फटाफट देंगे कि किस भारतीय राज्य में, भारत में ऐसा कौन सा राज्य है जहां विशाखापट्टनम बंदरगाह स्थित है? ऑप्शन ए बोला है Andhra Pradesh, option B Nagaland, option C Manipur और ऑप्शन डी महाराष्ट्र। फटाफट इसका आंसर आप लोग बताएंगे कि किस भारतीय राज्य में विशाखापट्टनम बंदरगाह स्थित है। साथियों बता दें विशाखापट्टनम बंदरगाह हमारे भारत में आंध्र प्रदेश में उपस्थित है। कहाँ पे? आंध्र प्रदेश में विशाखापट्टनम बंदरगाह उपस्थित है। चलिए आगे चलते हैं। अंठानवे नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने ये रहा साथियों, फटाफट इसका जवाब कमेंट बॉक्स में आप लोग देंगे। सवाल क्या है कि भारत का, क्या बोल रहा है कि चौदह भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय मार्ग राजमार्ग कौन सा है? भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय मार्ग पूछा है साथियों, इसका जवाब आप लोग फटाफट कमेंट बॉक्स में देंगे कि भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है। क्या वह एन एच वन है, एन एच आठ या एन एच चौवालीस या एन एच ग्यारह? साथियों इस सभी का जवाब फटाफट आपको कमेंट बॉक्स में देते जाना है। भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग पूछा है, लंबा पूछा है, चौड़ा नहीं साथियों, सबसे लंबा पूछा है। भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो ये हो जाएगा एन एच चौवालीस। एन एच चौवालीस भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग होता है। चलिए निन्यानवे नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने ये रहा। फटाफट अंदाज में सौ एक सौ एक क्वेश्चन है साथियों, पूरे क्वेश्चंस को क्लियर करेंगे। और भारतीय सेना दिवस कब मनाया जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सवाल है, vvi question है कि भारतीय सेना दिवस कब मनाया जाता है? भारतीय सेना दिवस कब मनाया जाता है? इसका जवाब आपको देना है। बोल रहा है कि पंद्रह जनवरी, बी ऑप्शन बोल रहा है बीस सितंबर, सी बोल रहा है एक अगस्त और डी तीस मार्च। इसका जवाब आपको बताना है भारतीय सेना दिवस। जी हाँ, भारतीय सेना दिवस कब मनाया जाता है? क्या वह पंद्रह जनवरी को मनाया जाता है, क्या वो बीस सितंबर को मनाया जाता है, सी बोल रहा है एक अगस्त और डी बोल रहा है तीस मार्च।
वेरी वेरी इंपॉर्टेंट class है ये साथियों, अगर अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ अपने ग्रुप में शेयर कर दे क्लास को, साथ ही साथ अपने दोस्तों को पास भी शेयर कर दे। और इसका जवाब बताने के लिए आप एकदम रेडी रहे कि भारतीय सेना दिवस कब मनाया जाता है, तो इसका जवाब हो जाएगा दोस्तों पंद्रह जनवरी। पंद्रह जनवरी को भारतीय सेना दिवस के रूप में जाना जाता है। कब? पंद्रह जनवरी भारतीय सेना दिवस मनाया जाता है। आज का सौ नंबर क्वेश्चन और हमने सेंचुरी लगा रखी है। सरदार पटेल प्राणी उद्यान किस राज्य में स्थित है? यह दोस्तों हमने सेंचुरी लगा दी और एक क्वेश्चन और लास्ट बचा हुआ है, इसका जवाब दीजिए। सरदार पटेल प्राणी उद्यान किस राज्य में स्थित है? सरदार पटेल प्राणी उद्यान किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन ए बोल रहा है Bihar, option B Gujarat, option C Uttar Pradesh और ऑप्शन डी हरियाणा। सभी का जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना देना है साथियों। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्लास चल रही है। सरदार पटेल प्राणी उद्यान किस राज्य में स्थित है? इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है फटाफट अंदाज में। तो चलिए साथियों, बिना समय गंवाए इसका आंसर हम बताते हैं। सरदार पटेल प्राणी उद्यान क्या बोला है? सरदार पटेल प्राणी उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो साथियों बता दे, सरदार पटेल प्राणी उद्यान उधर उत्तर प्रदेश, कहाँ? उत्तर प्रदेश में स्थित है। कहाँ है? उत्तर प्रदेश में स्थित है। चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने ये रहा और जीके महा महामैराथन का लास्ट क्वेश्चन ये रहा। इसके बाद आपके इस चैनल पर आएंगे chemistry, physics, biology and math, सभी हिंदी सभी का क्लास आपको बारी बारी से दिया जाएगा। पाँच दिन के अंदर सभी क्वेश्चंस आपको करा दिए जाएंगे। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसलिए जुड़े रहे, बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि कोई भी वीडियो अपलोड हो आपके पास तुरंत पहुंचे। तो चलिए एक सौ एक नंबर क्वेश्चंस का जवाब आपको दे के जाना है कि भारत के किस नगर को, क्या बोला है कि भारत के किस नगर को इलेक्ट्रॉनिक उद्योग की राजधानी के नाम से जाना जाता है। भारत का ऐसा कौन सा शहर है जो इलेक्ट्रॉनिक उद्योग के राजधानी, क्या इलेक्ट्रॉनिक उद्योग के राजधानी के रूप में जाना जाता है? जी हाँ दोस्तों, भारत में ऐसा कौन सा शहर हो गया है जो इलेक्ट्रॉनिक उद्योग के राजधानी के रूप में जाना जाता है? Option A Bangalore, option B Jharkhand, option C करना कानपुर और ऑप्शन डी चेन्नई। साथियों इसका आंसर आपको बताना है कि भारत के किस नगर को इलेक्ट्रॉनिक उद्योग की राजधानी के रूप में जाना जाता है, तो वह बेंगलोर। जी हाँ दोस्तों, बेंगलोर ऐसा राज्य है भारत के नगर को जो इलेक्ट्रॉनिक उद्योग की राजधानी के रूप में जाना जाता है। तो ये रहा साथियों टॉप हंड्रेड क्वेश्चंस की सीरीज पूरी खत्म होती है आज। कैसी लगी टॉप हंड्रेड क्वेश्चंस आप लोगों को कमेंट में बताना है, लाइक कर देना है ताकि हमें पता चले कि क्या आप लोगों की अच्छी लगी क्लास या नहीं लगी। प्लीज़ क्लास अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और अपने दोस्तों को पास शेयर कर दे। आज के लिए रखते हैं इतना ही। Thanks for watching this video. Thanks, bye bye, take care.